किसान साथियों नमस्कार, राम राम सस्रेकाल आदाव किसान साथियों आप अच्छे होंगे ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं, आप जहां भी रहें, सवस्त रहें, अच्छे रहें किसान साथियों आज जो हमारा एक सबसे महत्तो पूर्ण, जो वीडियो का जिसका एक पार्ठ हमा लड़ी बना चुके हैं, कि अलोवेरा सहजन आमर्त का गोलम कैसे बनाएं, और उसको किस तरह से त्यार करें, वो कितने दिन में रेडि होगा, इस विशे में हमने पिछले वी पीच में निकल के आये थे, कि कुछ फार्मर ने हम से क्विश्चन किया था कि सर अलोवेरा और सहजन कैसा होता है, तो मैं उसकी कुछ फोटो ज आज की वीडियो में डाल दूंगा, उससे वो किसान साथी देख पाएंगे, वो कैसा होता है, और ये समस्या भी उनकी बिल्क कोई मतलब नहीं है, वीव हमारे बढ़े ने बढ़े, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, मैं उस फार्मर से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, कि जो भी फार्मर इस वीडियो को देखें, इमानदारी से, इस वीडियो को जितना सेर हो, उसके उतना सेर करने का किसान सा तरह तरह के fertilizer और तरह तरह के रासाइनी कुदपाद लाने के लिए या रासाइनी chemical दोवायां लाने के लिए बहुत प्रेसान होना पड़ता है रियल में अगर कहें कि हमारे देश में ऐसे farmer भी हैं जिनको बेचारे को fertilizer लाने के लिए 200-300 रुपए तक की भी नोबत आ जाती है ये वीडियो उस किसान के लिए सबसे महत्व पून रहेगा तो किसान सात्यों मेरी आपसे हाज जोड के विंती है कि इस वीडियो को जितना भी हो सके farmer के बीच में शेयर करने का आप जरूर अबस्ते काम करें आज ये वीडियो आपको कुछ नहीं लग रहा होगा आज ये गहल का महतव आपको कुछ नहीं लग रहा होगा लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ इस जैसा गोल आपने आज से पहले नहीं देखा होगा, आगे तो पता नहीं कैसे कैसे गोल आएंगे, उसके बारे में अभी हम कुछ नहीं बता सकते, लेकिन इस जैसा गोल जो रजल्ट आपको मिलने जा रहा है, इस जैसा गोल आपने आज तक नहीं बनाया होगा, आज उस विशे में हम बात करेंगे और बात भी वो करेंगे कि इसको हमें उप्योग कैसे करना के बाद उसको उप्योग करना हैं अब इस बीच में कुछ किसान साथियों का सवाला आए कि 10 किलो ही अलोवेरा आपको लेना है, चाहिए आप 10 लिटर में बनाओ और चाहिए आप 20 लिटर में बनाओ, 10 लिटर में तो कम से कम किसान साथियों आपको मिलाना है, 10 किलो अलोवेरा और 4 किलो सहजन की कोमल पतिया और 1 किलो गुड आपको डालना है, इस बात का विशेश Composer ढालने का आप काम करते हैं 200 Ads the Composer के अंदर यह जो अलो वेरा का जह जिनामर्ट का जो गोल है वह 700 अमल से लेकर एक लीटर तक आप ढालिये अगर आप drip irrigation करते हैं करते हैं तो उस 200 Kang Lincoln learned by themes यह गोल जो having 700 अमल से लेकर एक लीटर से लेकर एक l वेदर करना चाहूंगा कि इस गोल की मात्रा वही रखें जो आपको बताई गई है क्योंकि इस से आपको सही उसकी रिजल्ट का जो आने वाले समय में जो आपको रिजल्ट मिलने जा रहे हैं उसका सही आपको पता किसांसाति उचलेगा अब दूसरा फोलियर सप्रे में तो देखने को मिलेगा और वो भी ऐसा रिजल्ट देखने को मिलेगा कि आप विश्वास नहीं कर पाएंगे फोलियर सप्रे में मान लेजिए आपको डेड़ सो लिटर पानी लगता है एक एकड़ में तो ओनली पांसो अमल ओनली पांसो अमल अलोवेरा सहजना मर्थ का गो गोहल आपको उसके अंदर मिलाना है और मैं यह भी आपसे निवेदन करूंगा कि इस गोहल का जिस भी छतर में आप छटकाव करें तो उन टुकडों को दो हिस्सों में बाटें एक हिस्सा तो वह आप लें जो हिस्सा जो भी उसमें आप डालते हैं आज से पहले डालते के मादम से या मैसेज के मादम से आप बताने का करें उसमें फुटाओं में कितना अंतर आपको आया जो पौदे आपने एक साथ लगाये थे एक ही डेट को लगाये थे उन दोनों की बढ़वार में कितना डिफरेंस आपको नज़राया उनकी फलोरिंग में आपको कितना न चाहते हैं तो फोलियर सप्रे की जो मसीन आती है उसमें इसको आप मान लेजिए आपको पांच लिटर पानी लगता है या दो लिटर पानी लगता है तो उस दो लिटर पानी में सो अमल डाल देजिए और सो अमल डालके बीज के उपर बीज उपचारित आप कर लेजिए 99% होता है लेकिन और भी अच्छा अंकुरन या अंकुरित आपकी पोदे जो होंगे नर्सरी अगर आप लगाते हैं माले जी मिर्ची का पोदा लगाते हैं टमाटर का पोदा लगाते हैं बेंगन की नर्सरी आप पहले त्यार करते हैं उसके बाद उसको लगाने का काम करते है तो जब नरसरी को आप उखाडते हैं, तो नरसरी को जैसे ही आप उखाडते हैं, तो ये गोला आप अलग से किसी पातर में डाल लीजिए, और जो भी नरसरी आप जैसे टमाटर जिश्की भी है, इसमें डोवई और लगाईए, उसमें जो फुटाव आएगा, कलियों की जो स जब उसमें तीन-चार पतियां और अंकुरी तगर हो जाएं, उसके बाद इसका फॉलियर सप्रयाप कीजिए, आप देखेंगे, प्लांट के अंदर जबदस्त गरोत, उनकी कलों की संक्या हदिक आएगी, फॉलियर स्टेज आए, उसमें इसका फॉलियर सप्रयाप करें, और होस के तो मैं तो आपसे ये निवदन करूँगा कि हर पंदरा दिन के अंतराल से प्लांट में इसका फॉलियर सप्रय करते जाएए, आपको बेथा और सांदार रजल्ट आपको किसान सात्यों मिलेंगे, ये एक कीट नियोधक का भी काम करेगा, कीट को नियंतरन करने का आपको काम करेगा और इतने रोगों को कंट्रोल करेगा, जिस पर आपने तरह तरह के पेस्टिसाइज पहले बनाए होंगे, तरह तरह के कीटना सका आपने बनाए होंगे, उनमें आपको रेजल्ट नहीं मिला होगा, लेकिन इसमें इतना जवरदास रेजल्ट आपको मिलन जा रहा है इसमें कीट के रूम में एक ऐसे काम करता है अगले पार्ट में आपको बताऊंगा न्यूट्रेन में क्या क्या न्यूट्रेन पोदे को यह देगा यह मैं आगले पार्ट में आपको बताऊंगा तो इसके चार से पांच वीडियो किसान सातियों बनने जा रहे हैं और ये बहुत ही powerful goal, अगर हम इसको कह सकते हैं किसान सातियों, अगर किसी किसान सातियों नहीं बनाया है, तो इस goal को किसान सातियों बनाएं, और एक छोटा सा भी आप फोरे example, फोरे उधान के तोर पर एक trial आप उससे करें, जहां पर आपको nursery लगानी है, nursery लगानी है, उस nursery में नमी की मातरा होनी से यह उस जमीन में, और इसको foliar spray के room में, foliar spray के room में पूरा उस जमीन को आप गिल्ला कर दीजिए, बहले ही एक छोटा सा प्लांट आप ले लिजिए, प्लांट छोटा प्लांट, जिसकी छोटी लंबाई हो, ज्यादा चोड़ा लंबाई नहीं हो, उसमें इसको आप करके देखिए, और जब nursery मालीजी आपको 10 दिन के बाद लगानी है, तो 10 दिन से पहले इसका foliar spray आप कर दीजिए, उस जमीन में आपको changeable नजर किसान साथिव आएगा, इस बात का विसे आप बताने का भी काम करें, वीडियो के मादम से, या जिस मादम से भी आप हमें बता पाएं, इसको क्या क्या result आपको मिलेंगे आने वाले समय में, और इसमें कीटना से की रूम में कैसे ये परवावी है, उस वीचे पर भी किसान साथिव हम बात करेंगे, और इसके साथ में एक छोटा सा गोल हम तीसरे पार्ट में आपको मैं बताने जा रहा हूं, एक छोटा सा गोल अगर इसमें बनाके वो भी अगर आप डाल देंगे, तो इसकी जो पाउर है, वो 40-50 कुना बढ़ जाएगी, वो भी वीडियो अगला जो पहट आप आएगा, उसमें किसान साथिव आप देख पाएंगे, आप देखेंगे कि इतना स्यांदा रजल्ट आपको मिलेगा, जिसका आ अनुमान नहीं लगा पाएंगे, किसान साथिव में वीडियो को जादा लंबा नहीं करूंगा, लेकिन मेरा रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा आप देखिए, और इसको समझ ये, नहीं समझ में आता है, तो इसको नोट करने का काम किसान साथिव करिए, तो इसी के साथ नमस्कार, राम राम, जैहिन, जैवार